लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती।
अभी तो जंग है जारी, अभी हारा नहीं है तू। जो सहले तंज सारे, ऐसा बेचारा नहीं है तू।
अभी तो जंग है जारी, अभी हारा नहीं तू। जो सहले तंज सारे, ऐसा बेचारा नहीं तू। भरोसा रख खुदा पे और अपने हौसलों पे, तुझे तो चाँद बनना है, कोई तारा नहीं तू। करेंगे वो जो करना है, जो चाहेंगे वो होगा। ये अब तू ठान ले तकदीर से भी बोल के रख। कसौटी वक्त की है, हौसलों को तोल के रख। जोड़ना है तुझे ऊँचा, परों को खोल के रख। कसौटी वक्त की है, हौसलों।
गुड इवनिंग, आप सभी को BIHTA COMPETATIVE CLASSES के यूट्यूब चैनल पे मैं आलोक भरपूर स्वागत करता हूँ। आइए और अपने ज्योग्राफी को बेहतर कीजिए। आज हम लोग स्पेशल ज्योग्राफी 26 सीरीज देखेंगे जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो इससे पहले अभी तक 25 वीडियो उपलब्ध है, आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो आप पीछे के वीडियो देखें, इससे आपका पूरा ज्योग्राफी रिकॉल होगा और आपसे एक भी ज्योग्राफी से रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में नहीं छूट सकते हैं। इसलिए आप सभी जरूर देखें पीछे के वीडियो। आपको स्पेशल पॉलिटी सीरीज यहाँ मिलेगा, आप प्लेलिस्ट में जाकर स्पेशल पॉलिटी सीरीज देख सकते हैं। इससे आपका पूरा पॉलिटी क्लियर हो जाएगा, आपका पूरा अनुच्छेद क्लियर होगा। इसलिए आप सभी क्लास को फॉलो करें। डेली शाम के 7 बजे और सुबह के 6 बजे आपके लिए daily current affair series, special geography series लाया जाता है ताकि आपके तैयारी को बेहतर बनाया जा सके। इसलिए सभी लोग शामिल होएं शाम के 7 बजे। आप सभी का टाइम है शाम में 7 बजे स्पेशल ज्योग्राफी सीरीज, तो सभी लोग शामिल होएं, सभी लोग आए शाम के 7 बजे। तो सब लोग आ चुके हैं, जल्दी से सब ल-, लोगों को लाया जाए, सभी लोगों को लाया जाए और सभी लोग क्लास को शेयर कीजिए। जितने भी लोग हैं सभी लोग पहले लिंक शेयर कीजिए, सभी लोग अपने दोस्तों के पास लिंक शेयर कीजिए, सभी लोगों को जोड़िए ताकि जो है सभी लोग आए तो कंपटीशन बढ़े। तो आप सभी क्लास को शेयर करते रहें और जो लोग भी नए हैं वो क्लास को सब्सक्राइब करें, बाकी लोग शेयर करते रहें। जो नए हैं वो क्लास को सब्सक्राइब करें, बाकी लोग लाइक शेयर करें, सभी लोग क्लास को लाइक करें और सभी लोग शाम के 7 बजे जुड़े, सुबह में 6 बजे जुड़े ताकि आपका करंट बेहतर हो सके, आपका पूरा GS बेहतर हो सके। तो सभी लोग आ गए हैं, सभी लोग आ चुके हैं।
क्लास शुरू किया जाए। आज आपके लिए महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जलमंडल से ही रिलेटेड, तो आपके लिए क्वेश्चन लाया जाए। सभी लोग रेडी हैं? तो सब लोग रेडी रहें, आपके लिए क्वेश्चन लाया जा रहा है। काफी मजेदार क्वेश्चन है आपके लिए। आज का क्वेश्चन काफी मजेदार है, आप सभी क्वेश्चन से जो है वो बचेंगे, नहीं तो फिर गलत हो सकता है, इसलिए सभी लोग आराम से क्वेश्चन को बनाएंगे। तो लीजिए, आपके लिए क्वेश्चन आ गया है, आप सभी आंसर करेंगे। सभी लोग, जितने लोग जुड़े हैं सभी लोग लाइव चैट में आंसर करेंगे। पृथ्वी की सतह का वह भाग जो पानी से ढका है लगभग कितना? तो कल हम लोग देखे थे इस टाइप के क्वेश्चन, लेकिन हमको कुछ लगा कि ये नया ऑप्शन है, इसलिए आपके लिए जो है वो थोड़ा सा ये क्वेश्चन ला दिया, क्योंकि इस क्वेश्चन में थोड़ा सा जो है वो क्वेश्चन तो ठीक था, लेकिन ऑप्शन में थोड़ा जो है वो मज़ेदार ऑप्शन है ये, तो इसलिए आप सभी बचेंगे। पृथ्वी के सतह का वह भाग जो पानी से ढका है कितना? तो लगभग में आपको बताना है। एक नंबर ऑप्शन है एक चौथाई, दो है आधा, तीन है दो तिहाई और चौथा है तीन पांचवा। तो आप देखे थे कि पृथ्वी के पे जो है इक्यासी प्रतिशत भाग पे जो है वो आपका जल मंडल का विस्तार था और 19 प्रतिशत भाग पे जो है वो स्थल का विस्तार था, यही आप देखे थे। तो कितने प्रतिशत, तो सभी लोग आंसर करें तो कितना हो जाएगा? तो लगभग दो तिहाई, लगभग दो तिहाई पर जो है वो पानी है, पानी से ढका है, तो इसका आंसर सी हो जाएगा। तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, इसे आप सभी ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि समुद्र तल पर, समुद्र तल पर पृथ्वी के केंद्र के सबसे निकट स्थान कौन है? आप सभी इसका आंसर करें कि पृथ्वी सॉरी समुद्र तल पर पृथ्वी के केंद्र के सबसे निकट, पृथ्वी के केंद्र के सबसे निकट स्थान है। तो एक नंबर ऑप्शन है उत्तरी ध्रुव, सेकेंड है मकर रेखा, थर्ड है कर्क रेखा और फोर्थ है भूमध्य रेखा। तो आप सभी इस आंस-, इसके आंसर निकालें। बहुत मजेदार क्वेश्चन है ये। समुद्र तल पर पृथ्वी के केंद्र के सबसे निकट स्थान कौन है? आप सभी इसका आंसर निकालें। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपके एग्जाम के दृष्टि से, तो सभी लोग इसका आंसर निकालें। जितने लोग हैं सभी लोग इसका आंसर बताएं। ये मैं समय देता हूं, आप सभी इसका आंसर सही करें। मैं थोड़ा समय आप सभी को जरूर दूंगा इस क्वेश्चन के आंसर के लिए, तो आप सभी इसका आंसर करें। सभी लोग आंसर करें। क्वेश्चन में हड़बड़ाना नहीं है, आप सभी आराम से इस क्वेश्चन का आंसर करेंगे क्योंकि महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। जितने लोग हैं सभी लोग आंसर करें, सभी लोग इसका आंसर करें।
इसका आंसर हो जाएगा, आप सभी ध्यान देंगे, इसका आंसर हो जाएगा एक नंबर उत्तरी ध्रुव, उत्तरी ध्रुव। अब इस क्वेश्चन को आप समझेंगे, थोड़ा थोड़ा सा दिक्कत होगा आपको ये क्वेश्चन को समझने में, तो समझ लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन नया है और यह क्वेश्चन जो है वो बीपीएससी के द्वारा पूछा हुआ क्वेश्चन है, इसलिए आप इस क्वेश्चन पे ध्यान देंगे। पृथ्वी के केंद्र से सबसे निकटतम बिंदु जो होती है वो उत्तरी ध्रुव के पास आर्कटिक महासागर की तली। कल हम लोग देखे थे कि कुल पांच महासागर है और एक इसी में हम देखे थे कि उत्तरी ध्रुव के पास आर्कटिक महासागर, तो आर्कटिक महासागर की तली जो कि चार किलोमीटर की गहराई पर है, आर्कटिक महासागर की तली जो पृथ्वी के केंद्र से छह हजार पांच सौ तिरपन किलोमीटर के दूरी पर स्थित है। तो कह रहा है कि पृथ्वी के केंद्र से सबसे निकटतम बिंदु जो है वो उत्तरी ध्रुव के पास आर्कटिक महासागर की तली में है, जो कि चार किलोमीटर की गहराई पर है, जो पृथ्वी की केंद्र से छह हजार पांच सौ तिरपन किलोमीटर के दूरी पर स्थित है। तो इस तरह से इसका आंसर उत्तरी ध्रुव हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये, क्वेश्चन पे आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि हमारे जल मंडल का सबसे बड़ा भाग है, तो हमारे जल मंडल का सबसे बड़ा भाग है, आप सभी इसका आंसर करें। एक नंबर है अटलांटिक महासागर, बी है हिंद महासागर, सी प्रशांत महासागर और डी अंटार्कटिक महासागर। तो हमारे जल मंडल का सबसे बड़ा भाग है। आज का क्वेश्चन कुछ अच्छा लग रहा है आप लोगों को, बनेगा ना ये क्वेश्चन? बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपके एग्जाम के दृष्टि से। इस टाइप से क्वेश्चन आते रहते हैं एग्जाम में। क्वेश्चन आसान है, बस आपको जो है वो निकालने आना चाहिए इसका आंसर। हमारे जल मंडल का सबसे बड़ा भाग कौन है, आप निकाल सकते हैं बिल्कुल। इसका आंसर सी नंबर होगा, प्रशांत महासागर, क्योंकि सबसे बड़ा महासागर प्रशांत महासागर, जिसका विस्तार जो है वो लगभग हम लोग देखे थे पीछे कि कुल का जो है 46% भाग पर जो है वो प्रशांत महासागर का विस्तार है। तो इसका आंसर प्रशांत महासागर। तो जल मंडल का सबसे बड़ा भाग कौन हो गया? प्रशांत महासागर होगा। तो बिल्कुल आप सभी का आंसर सही है, इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा। अगला है कि नाइनटीन नाइन्टी ईस्ट रिज कहाँ पर स्थित है? ये क्वेश्चन काफी महत्वपूर्ण है कि 90 ईस्ट रेंज, 90 ईस्ट रेंज कहाँ पर स्थित है, इसका आंसर सभी लोग करें, जितने लोग हैं सभी लोग करें कि 90 ईस्ट रिज कहाँ पर स्थित है। तो इसी को जो है वो आप 90 ईस्ट रीज जो कहा गया, ये कह रहा है कि किस महासागर में स्थित है। रीज को कटक भी बोला जाता है, ध्यान रखेंगे। रीज इंग्लिश वर्ड है, इसका हिंदी कटक होता है। तो 90 ईस्ट रीज कहाँ पर स्थित है, ये भी आपका बीपीएससी के द्वारा क्वेश्चन पूछा गया है। 90 ईस्ट रीज कहाँ पर है? एक नंबर ऑप्शन है हिंद महासागर, बी प्रशांत महासागर, सी अंध महासागर, डी इनमें से कोई नहीं। सभी लोग आंसर करें, जितने लोग हैं सभी लोग आंसर करें। 90 ईस्ट रीज कहाँ पर स्थित है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका, इसका आंसर हो जाएगा आपका हिंद महासागर, यानी कि एक नंबर हिंद महासागर में 90 ईस्ट रिज स्थित है, जो कि हिंद महासागर में स्थित एक कटक का नाम है, ध्यान रखना है। रिज एक कटक होता है, तो एक कटक है हिंद महासागर में जिसका नाम 90 ईस्ट रिज है, ध्यान रखना है। 90 ईस्ट रिज आपका हिंद महासागर में स्थित है, जो कि एक कटक है, ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में कौन महासागर का भाग है? कौन महासागर का भाग है? आप सभी इसका आंसर करें। कौन महासागर के भाग है? एक नंबर है महाद्वीपीय मग्न तट, बी है महाद्वीपीय मग्न ढाल, सी है महासागरीय मैदान और डी है महासागरीय गर्त और नेक्स्ट है सभी। तो इसका आंसर करें, कौन महासागर का भाग है? इसका तो आंसर आप सभी निकाल लेंगे, क्योंकि आप सभी जो है वो मेरे कमजोरी को पहचान गए हैं, तो इसका आंसर तो आप सभी निकाल लिए हैं। तो कोई बात नहीं है, मैं भी चाहता हूं कि आप सभी जो है आंसर सही ही करें, क्योंकि सभी क्वेश्चन में अगर हम आंसर गलत करवाने लगे तो फिर आपको भी मन नहीं लगेगा। लेकिन अगर गलत भी हो तो आपको घबराना नहीं है, क्योंकि मेरा उद्देश्य यहाँ पर आपका टेस्ट लेना नहीं है, बल्कि आपको जितना अधिक हो सके मैं सिखाने की कोशिश करता हूँ। जो भी मैं ऑप्शन लाता हूँ ये सब सिखाने के लिए ऑप्शन सेट करता हूँ। तो मेरा मुख्य उद्देश्य है आपको जितना ज़्यादा हो सिखा दिया जाए, ताकि आप एग्जाम में बैठे तो आपको कुछ भी नया ना लगे, आपको लगे कि मैं सब पढ़ लिया हूँ। इसलिए आप सभी सही ढंग से फॉलो करें। जितने भी लोग आगामी बिहार दरोगा देने वाले हैं, एसएससी देने वाला है, सभी में आप जान रहे हैं कि GS का बहुत महत्वपूर्ण भूमिका हो गया, तो आप सभी सीरियस होकर GS को फॉलो करें। एसएससी एमटीएस में आपका जो है वो GS की भूमिका बढ़ गई, अब मेरिट में जो है वो GS के नंबर को ऐड किया जाएगा, इसलिए सभी लोग GS को ध्यान से पढ़ें। अब GS ऑब्जेक्टिव पढ़ने से नहीं होगा, आपको सब्जेक्टिव के साथ ऑब्जेक्टिव पढ़ना होगा, इसलिए सभी लोग जो है वो सब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव क्लास करें। सब्जेक्टिव जो है वो आप ऑफलाइन क्लास बैच में आकर कर सकते हैं, ऑब्जेक्टिव आपके लिए मैं ऑनलाइन लाता हूं ताकि आपको रिकॉल करवा दिया जाए। तो इस तरह से सभी लोग को जितना मौका है सभी लोग अपने सही समय का सही ढंग से उपयोग करें, आप बेहतर कर सकते हैं। तो आप सभी करें। इसका आंसर हो जाएगा, बिल्कुल आप सभी का आंसर सही है, इसका आंसर ई नंबर होगा। ये आपका जो है वो महासागर के चार भाग होते हैं। देखिएगा इस तरह से महासागर अगर हम बात करते हैं तो इस तरह से जो है वो महासागर महासागर जो होते हैं, तो आप देखिएगा कि ये आपका महासागरीय, ये महाद्वीपीय मग्न तट होते हैं, ये महाद्वीपीय मग्न तट होती हैं, ये महासागर महाद्वीपीय मग्न ढाल होती है, ये आपका महासागरीय मैदान होती है और यहाँ पे आपको गर्त देखने के लिए मिलेगा। तो इस तरह से जो है वो आपका सबसे ऊपर जो है वो महाद्वीपीय मग्न तट, फिर महाद्वीपीय मग्न ढाल, फिर महासागरीय मैदान, और मैदान के अंदर ही आपका जो है कोई खड्डा रास्ता है या गड्ढ रास्ता है, उसी को महासागरीय गर्त कहा जाता है। तो ये चार पॉइंट है, ये चारों ध्यान रखेंगे, इसका आंसर ई हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में किसका ढाल सबसे कम है? आंसर करें सभी लोग, किसका ढाल सबसे कम है? जैसे अभी हम लोग लोग देखे कि ये महाद्वीपीय मग्न तट है, ये महाद्वीपीय मग्न ढाल है, ये महासागरीय मैदान है और ये गर्त है। तो कह रहा है कि किसका ढाल सबसे कम होता है? तो आपका ऑप्शन है महाद्वीपीय मग्न तट, बी है महाद्वीपीय मग्न ढाल, सी है महासागरीय मैदान और डी है महासागरीय गर्त। तो सबसे कम ढाल किसका होता है? तो ध्यान रखिएगा इसका आंसर हो जाएगा आपका एक नंबर महाद्वीपीय मग्न तट। इसका ढाल जो है वो आपका एक डिग्री से लेकर एक डिग्री से लेकर आपका तीन डिग्री तक इसका ढाल होती है। तो ध्यान रखेंगे कि महाद्वीपीय मग्न तट की ढाल एक से तीन डिग्री तक होती है, जो कि सबसे कम ढाल इसी की होती है, ध्यान रखना है आप सभी को। तो इस तरह से इसका ढाल सबसे कम होती है। अगला है, जिंदगी एक बार मिलती है, यह बात बिल्कुल गलत है। मौत एक बार मिलती है, जिंदगी हर रोज मिलती है। तो जिंदगी एक बार मिलती है, बात बिल्कुल गलत है। प्रतिदिन सूर्य की उदय होती है और आपको एक नया मौका मिलती है, तो जिंदगी हर रोज मिलती है, ध्यान रखेंगे आप। जिस दिन चाहेंगे उसी दिन से आप बेहतर करने के लिए अपना जिंदगी जीना शुरू कर देंगे। तो आप सभी भी आज से ही कोशिश करें कि आज से हम अपना ज़िंदगी जीना शुरू करें और अपने लिए, अपने फ्यूचर के लिए मेहनत करना शुरू कर दें। तो ज़िंदगी एक बार मिलती है, यह बात बिल्कुल गलत है। आपको प्रतिदिन मौका मिलती है आपको बेहतर करने के लिए। तो आज आप, आज से आप शुरू करें, आज आपके लिए बेहतर दिन है और आज से शुरू कीजिए, देखिए कि आप बेहतर कर सकते हैं। तो बिल्कुल उम्मीद करता हूं कि आप सभी इस लाइन से सीखे होंगे। तो बिल्कुल आप सभी सीखे और इसी उद्देश्य के साथ आगे बढ़े कि प्रतिदिन आपको एक नया जिंदगी मिल रहा है और इससे आपको कि कुछ सीखने की जरूरत है और सीख कर आप आगे बढ़े। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी जो है इस लाइन को फॉलो करेंगे। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं कि कौन से क्षेत्र मछली पकड़ने का उत्तम क्षेत्र है। ये सब क्वेश्चन आपको कहीं नहीं मिलेगा। ये सब क्वेश्चन जो है आप, मैं जो है काफी मेहनत करके आपके लिए लाता हूं ताकि आपको समझाया जा सके, आपको इतना समझाया जा सके कि आप एग्जाम में एक भी क्वेश्चन गलती ना कर सके। तो आप सभी इसे फॉलो करें, आप सभी ध्यान से क्वेश्चन को देखें, लाइव चैट में सभी लोग आंसर करें, फिर बाद में एक दो बार इस क्लास को रिकॉल करें, तभी जाकर आपका पूरा क्वेश्चन क्लियर होगा। एक बार में पॉसिबल नहीं कि आप क्लियर कर सकते हैं, इसलिए दो चार बार इसे रिकॉल करें। क्वेश्चन है कि कौन से क्षेत्र मछली पकड़ने का उत्तम क्षेत्र है? तो एक नंबर ऑप्शन है महाद्वीपीय मग्न तट, बी है महाद्वीपीय मग्न ढाल, सी महासागरीय मैदान और डी महासागरीय गर्त। तो कौन से क्षेत्र मछली पकड़ने के लिए उत्तम है? तो ध्यान रखेंगे इसका आंसर हो जाएगा आपका महाद्वीपीय मग्न तट। महाद्वीपीय मग्न तट मछली पकड़ने का उत्तम क्षेत्र होता है, क्योंकि महाद्वीपीय मग्न तट तक सूर्य का प्रकाश काफी रहता है, जिसके कारण यहाँ एक समुद्री पौधा होती है जिसका नाम है प्लैंकटन। तो प्लैंकटन नामक पौधा अधिक मात्रा में यहाँ पे पाई जाती है और इसी को खाने के लिए मछलियां दूर दूर तक से यहाँ आती है और यहाँ पर जो है वो मछलियाँ का जो है काफ़ी उत्तम क्षेत्र माना जाता है, क्योंकि यहाँ तक सूर्य की प्रकाश पहुँचती है और प्लैंकटन नाम की पौधा काफ़ी अधिक रहती है और इसी प्लैंकटन को खाने मछलियाँ दूर दूर से आती है, तो इसलिए इसे उत्तम क्षेत्र माना जाता है मछलियाँ पकड़ने के लिए। तो ध्यान रखेंगे इसका आंसर एक नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि पेट्रोलियम का उत्पादन समुद्र के किस क्षेत्र से किया जाता है? तो आपको पता है कि पेट्रोलियम का उत्पादन समुद्र से ही किया जाता है, तो समुद्र के किस क्षेत्र से किया जाता है? एक नंबर है महाद्वीपीय मग्न तट, बी है महाद्वीपीय मग्न ढाल, सी महासागरीय मैदान और डी महासागरीय गर्त। तो पेट्रोलियम का उत्पादन कहाँ, किस क्षेत्र से किया जाता है? आप सभी इसका आंसर करें, सभी लोग इसका आंसर करें। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका एक नंबर महाद्वीपीय मग्न तट। महाद्वीपीय मग्न तट से ही ध्यान रखेंगे पेट्रोलियम का उत्पादन किया जाता है। विश्व का कुल पेट्रोलियम उत्पादन का 25% मग्न तट से ही किया जाता है, ध्यान रखेंगे 25% मग्न तट से ही किया जाता है। और इस तरह से अगर हम इसका उदाहरण भारत में देखें तो मुंबई हाई, मुंबई हाई पेट्रोलियम उत्पादन का सर्वोत्तम उदाहरण मग्न तट से ही जो है देखा जा सकता है, जो कि भारत में है। तो इस तरह से इसका आंसर एक नंबर हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि महासागरों का सबसे बड़ा क्षेत्रफल किसके अंतर्गत आता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आप सभी इसका आंसर करें। महासागरों का स-, अभी देखें कि चार भाग है महासागर के, महाद्वीपीय मग्न तट, महाद्वीपीय मग्न ढाल, तीसरा है महासागरीय मैदान और चौथा है महासागरीय गर्त। तो सबसे बड़ा क्षेत्रफल किसके अंतर्गत आते हैं, ध्यान रखेंगे। इसका आंसर सभी लोग करें। सबसे अधिक क्षेत्रफल किसका रहता है, तो सभी लोग इसका आंसर करें, जितने लोग हैं सभी लोग इसका आंसर करें। इसका आंसर हो जाएगा आपका महासागरीय मैदान। सबसे अधिक क्षेत्रफल महासागरीय मैदान के अंतर्गत आता है, सबसे बड़ा क्षेत्रफल इसका है, ध्यान रखेंगे महासागरीय मैदान का। इसका क्षेत्रफल जो है अगर हम बात करते हैं तो सेवेंटी फाइव, 25% से एबव है, ध्यान रखना है कि 25%, 25.9% ध्यान रखना है, सेवेंटी 25.9% पूरे समुद्र का अगर भाग की बात करें तो 25.9% पर महासागरीय मैदान का विस्तार है। वही आपका महाद्वीपीय मग्न ढाल ढाल की अगर हम बात करें, यानी कि इसकी बात करें तो इसका विस्तार जो है वो 8.5% पे है, ध्यान रखना है। 8 पॉइंट जो है ये 5% पे आपका महाद्वीपीय मग्न ढाल का विस्तार है, यानी कि सबसे अधिक क्षेत्रफल पे किसका विस्तार है तो महासागरीय मैदान का विस्तार है, ये ध्यान रखेंगे, आपका काफी महत्वपूर्ण है। और दूसरा पे महाद्वीपीय मग्न ढाल है, तो सबसे अधिक महासागरीय मैदान और दूसरा महाद्वीपीय मग्न ढाल है, इस पॉइंट को आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन है, तो आज का क्वेश्चन कुछ ज्यादा टफ नहीं ना लग रहा है आप सभी को? क्वेश्चन टफ नहीं ना लग रहा है? आज का क्वेश्चन जो है काफी लॉजिकल क्वेश्चन है। देखिए जो भी क्वेश्चन है काफी लॉजिकल क्वेश्चन है, आप चाहेंगे कि तुक्का लगा ले तो ऐसे नहीं सही हो सकते हैं, इसके लिए आपको पढ़ना पड़ेगा, गहन अध्ययन कर, कर, कीजिएगा तभी जाकर आप सभी ये क्वेश्चन को बना सकते हैं। तो इसलिए फिर भी मैं ज़्यादातर कोशिश करता हूं कि प्रत्येक क्वेश्चन को जो है आपको डिटेल से समझा दे ताकि आप क्वेश्चन में फंसे नहीं। फिर भी अगर आप डीपली अध्ययन नहीं किए हैं तो थोड़ा टफ लगेगा, फिर भी आप कोशिश यही करें कि दो चार बार वीडियो को देखें। इससे होगा क्या कि आप एक ही चीज़ को देखेंगे तो आपके माइंड में ये आ जाएंगे, तो आप एग्जाम में बना सकते हैं। तो इसलिए आप सभी को घबराना नहीं है, आप सभी को फंसाना मेरा उद्देश्य नहीं है, आपको सिखाना मेरा मुख्य उद्देश्य है। तो आप सभी यही कोशिश करें कि जितना ज़्यादा हो हम यहाँ से क्वेश्चन सीखें। और कुछ लोग का डिमांड था कि सर मिसलेनियस क्वेश्चन लाया जाए, सभी तरह के क्वेश्चन, लेकिन अभी मेरा उद्देश्य है कि अभी जो है अभी सभी GS का जो भी है सभी का ऐसे ही सीरीज चला दे, उसके बाद फिर मिसलेनियस क्वेश्चन लाए। तो अभी मेरा यही उद्देश्य है कि पूरे GS को, जैसे पॉलिटी खत्म कर दिए, ज्योग्राफी भी खत्म करने जा रहे हैं, तो इसी तरह पूरे GS का ऑब्जेक्टिव आपके लिए इस चैनल पर रख दें, ताकि आपको जब भी फुर्सत मिले आप पूरे जो है एग्जाम से पहले रिकॉल कर ले ऑब्जेक्टिव का। तो मेरा मुख्य उद्देश्य अभी है कि जो है वो मिसलेनियस के जगह अभी आपके लिए इसी टाइप के क्वेश्चन लाएं, आपका पूरा जो है वो GS को इसी तरह से आपके इस चैनल पर रख दिया जाए ताकि आपको कोई परेशानी ना हो, आपको जब मन करे जब आकर आप रिकॉल करें यहाँ पे। और उसके बाद फिर हम लोग जो है वो मिसलेनियस क्वेश्चन डेली देखेंगे। तो अभी यही मेरे अनुसार जो है सही है, बाकी आप सभी का जो डिमांड रहेगा ज़रूर आपका पूरा किया जाएगा। तो आप सभी अगर कहेंगे तो ऐसा भी किया जाएगा, लेकिन अभी मेरा मानना है कि ये आपके लिए ज़्यादा बेहतर है। तो आप सभी ज़रूर कमेंट करेंगे कैसा चाहिए अभी मिसलेनियस या फिर इसी तरह। बाकी तो हम आपके लिए हमेशा तैयार है, जैसे कहेंगे वैसे आपके लिए क्वेश्चन लाएंगे, तो आप सभी ज़रूर बताएंगे। तो अगला क्वेश्चन है, इसका आंसर करें, महासागरीय मैदान में गहरे खड्डे को क्या कहा जाता है? महासागरीय मैदान में गहरे खड्डे को क्या कहा जाता है? निकाले इसका आंसर आप सभी। महाद्वीपीय मग्न तट, महाद्वीपीय मग्न ढाल, महासागरीय मैदान और महासागरीय गर्त। सभी लोग आंसर करें, जितने लोग हैं सभी लोग आंसर करें। तो इसका आंसर हो जाएगा महासागरीय गर्त, जो उसके महासागरीय मैदान के अंदर जो गड्ढे होते हैं उसी को गर्त कहा जाता है। तो इसका आंसर डी नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि चैलेंजर कटक स्थित है। चैलेंजर कटक स्थित है, सभी लोग इसका आंसर करें। चैलेंजर कटक स्थित है, आप सभी लोग इसका आंसर करें। एक नंबर है प्रशांत महासागर, बी है अटलांटिक महासागर, सी हिंद महासागर और डी इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखेंगे कि अटलांटिक महासागर में एक कटक है जिसे चैलेंजर कटक कहा जाता है, ध्यान रखेंगे, जो कि एस आकार के है। एस आकार के आपका एक चैलेंजर कटक है जो कि अटलांटिक महासागर में स्थित है। तो इसी एस आकार के कटक को चैलेंजर कटक कहा जाता है जो कि अटलांटिक महासागर में स्थित है, ध्यान रखना है आप सभी को। अगला क्वेश्चन है कि महासागरीय मग्न ढाल से संबंधित सही है। देखिए ये क्वेश्चन काफी जो है वो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। यहाँ मेरा मुख्य उद्देश्य है इस क्वेश्चन में आपको सिखाना। महासागरीय मग्न ढाल, अभी हम लोग देखे थे कि महाद्वीपीय मग्न ढाल और महाद्वीपीय मग्न तट, तो महाद्वीपीय मग्न ढाल से संबंधित सही है। तो सबसे अधिक महाद्वीपीय मग्न ढाल जो है वो अटलांटिक महासागर में है, जो कि 13.3% है, ध्यान रखेंगे 13.3% सबसे अधिक महाद्वीपीय मग्न ढाल है। दूसरा सबसे अधिक महाद्वीपीय मग्न ढाल 5.7% है जो कि प्रशांत महासागर है। और तीसरा हिंद महासागर में जो है वो चार चार पॉइंट दो प्रतिशत महा, महाद्वीपीय मग्न ढाल है। तो इस तरह से ये ध्यान रखेंगे सबसे कम हिंद महासागर में और सबसे अधिक अटलांटिक महासागर में महाद्वीपीय मग्न ढाल है। तो इस तरह से इसका आंसर डी हो जाएगा, यानी कि सभी सही है। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में कौन प्रशांत महासागर का गर्त नहीं है? कौन प्रशांत महासागर का गर्त नहीं है? सभी लोग आंसर करें। एक नंबर ऑप्शन है मेरियाना ट्रेंच, सबसे निचला खाई है पृथ्वी का, ध्यान रखेंगे मेरियाना ट्रेंच, जो कि प्रशांत महासागर में ही स्थित है और इसकी गहराई दस हजार नौ सौ ग्यारह मीटर है, लगभग ग्यारह किलोमीटर इसकी गहराई है, ध्यान रखेंगे। दूसरा है टोंगा गर्त, तो ये भी प्रशांत महासागर की गर्त है। तीसरा है फिलीपीन गर्त, ये भी आपका जो है वो प्रशांत महासागर का ही गर्त है। और नेक्स्ट है आपका क्यूराइल गर्त, तो ये भी आपका प्रशांत महासागर का ही गर्त है, ध्यान रखेंगे। और ये है नेक्स्ट प्यूर्टो रिको ट्रेंच, तो ये आपका अटलांटिक महासागर की गर्त है, यानी कि ये गलत है, ध्यान रखेंगे, ई इसका आंसर हो जाएगा। तो ये चार महत्वपूर्ण याद रखेंगे, ये प्रशांत महासागर के गर्त हैं, ये चारों आप सभी जो है याद कर लेंगे। तो इस तरह के हम क्वेश्चन इसीलिए लाते हैं कि आपका जो है वो पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर किया जा सके। तो ये चार महत्वपूर्ण गर्त प्रशांत महासागर में है, तो ध्यान रखना है आप सभी को। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में कौन अटलांटिक महासागर का गर्त नहीं है? कौन अटलांटिक महासागर का गर्त नहीं है? तो एक नंबर है केमन ट्रेंच, ये तो अटलांटिक महासागर के ही है। सेकेंड है रोमानसे ट्रेंच, ये भी आपका अटलांटिक महासागर के है। नेक्स्ट है साउथ सैंडविक ट्रेंच, ये भी आपका अटलांटिक महासागर के है। प्यूर्टो रिको ट्रेंच, ये भी आपका अटलांटिक महासागर के है, जबकि जावा गर्त हिंद महासागर की गर्त है जो कि इंडोनेशिया में स्थित है। तो ध्यान रखेंगे जावा गर्त हिंद महासागर और बाकी के सब अटलांटिक महासागर के गर्त है। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी का गर्त क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन है कि महासागर का परपटी सिलिका और किसकी बनी होती है? बनाए इस क्वेश्चन का को आप सभी जितने लोग हैं सभी लोग इसका आंसर करें, क्योंकि आप सभी पढ़े थे भूपर्पटी, भूप्रवार और भू भूक्रोड। तो महासागर का परपटी सिलिका और किसकी बनी होती है? आप सभी लोग आंसर करें। एक नंबर है मैग्नीशियम, बी है लोहा, सी मैग्नीज और डी सल्फर। तो जितने लोग हैं सभी लोग इसका आंसर करें, सभी लोग इसका आंसर करें कि इसका आंसर क्या हो जाएगा कि महासागर के परपटी मुख्यतः सिलिका और किसकी बनी होती है। तो ध्यान रखेंगे कि आप पढ़े होंगे सियोल सीमा निफ है, तो अब आप निकाल सकते हैं सियोल तो यानी कि जो है सिलिका, सियोल सीमा, तो सीमा यानी कि सिलिका और मैग्नीशियम, तो इसका आंसर एक नंबर होगा, यानी कि भू पर सीमा सियोल निफे। तो यहाँ पर आप बना सकते हैं, हम तीनों पढ़े थे जब भूपृष्ठ पढ़ रहे थे कि भूपृष्ठ, भूप्रवार और भूक्रोड, तो आप देखे थे कि सियाल सीमा नीफे यानी कि मेंटल जो था, भूप्रवार था, वो आपका सिलिका और मैग्नीशिया, मैग्नीशियम से बना था। तो महासागर जो है वो भूपर्पटी के अंतर्गत आते हैं। तो इस तरह से यह आपका सिलिका और मैग्नीशियम की मात्रा होती है, सिलिका और मैग्नीशियम की बनी होती है महासागर। तो ध्यान रखेंगे क्योंकि ये भूप्रवार के अंतर्गत आते हैं। हम लोग पढ़े थे भूपर्पटी जिसे सियाल कहा गया था, भूप्रवार जिसे मेंटल कहा गया था, और फिर देखे थे भूक्रोड जिसे नीफे कहा गया था। तो ये सारा क्वेश्चन हम लोग पीछे देख चुके हैं, तो उसी से रिलेटेड क्वेश्चन था, आप इसे निकाल सकते हैं। तो इसका आंसर एक नंबर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि सुंडा गर्त कहाँ है? सुंडा गर्त, अभी हम लोग जावा गर्त देखे थे, अब ये क्वेश्चन है सुंडा गर्त, आप सभी इसे का आंसर करें। एक नंबर है हिंद महासागर, बी अटलांटिक महासागर, सी प्रशांत महासागर और डी इनमें से कोई नहीं। तो सुंडा गर्त, आप सभी लोग इसका आंसर करें, सभी लोग आंसर करें। इसका आंसर एक नंबर होगा हिंद महासागर। हिंद महासागर में सुंडा गर्त स्थित है और जावा गर्त को ही सुंडा गर्त कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। अभी हम लोग देखे थे ऊपर में जावा गर्त, तो जावा गर्त को ही सुंडा गर्त कहा जाता है और यह इंडोनेशिया में स्थित है हिंद महासागर के अंदर, तो ध्यान रखना है।
अगला क्वेश्चन है और आज का लास्ट क्वेश्चन है और काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और काफ़ी जो है वो अच्छा क्वेश्चन है, तो आप सभी इस क्वेश्चन का आंसर करें। महासागर में नितल जीवजात बेंथोस कहाँ पाए जाते हैं? ये क्वेश्चन जो है वो कुछ ज़्यादा अच्छा लगा हमको, इसलिए आप सभी के लिए लाए हैं। सभी लोग इसका आंसर करें, जितने लोग हैं सभी लोग इसका आंसर करें। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आप जितने लोग हैं सभी लोग इसका आंसर करें। इसके लिए हम आपको समय भी देते हैं, आपके लिए एक मिनट का समय है, आप सभी इसका आंसर करें। सभी लोग इसका आंसर करें। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, सभी लोग इसका आंसर करें। जितने लोग हैं सभी लोग आंसर करें। कैसा लग रहा है ये क्वेश्चन? आज जो कोई भी क्वेश्चन हम लोग देखें, आज का क्वेश्चन कैसा लगा आप सभी को? आज का क्वेश्चन कैसा लगा है आप सभी को जरूर बताएं। तो एक नंबर ऑप्शन है इसका महासागर के तल पर, बी है महासागर के ऊपरी सतह पर, सी है महासागर के सीमित क्षेत्र पर और डी है तट पे। तो ध्यान रखेंगे, पहले आप समझे नितल जीवजात जिसे बेंथोस कहा जाता है, तो यह महासागर के तल में पाए जाते हैं, तो इसका आंसर तो एक नंबर हो जाएगा। यह होते क्या है? तो ध्यान रखेंगे कि जंतु तथा पौधा जो समुद्र अथवा झील के तलहट्टी पर रहते हैं, यानी कि समुद्र के एकदम नीचे तलहट्टी पर रहते हैं, उसी को नितल जीवजात कहते हैं, यानी कि बेंथोस कहते हैं। तो नितल जीवजात कहाँ पाए जाते हैं? तो ध्यान रखेंगे कि नितल जीवजात जो है वो आपका महासागरीय मैदान में पाए जाते हैं। समुद्री जीव एवं समुद्री पौधों के जो अवशेष होते हैं वही नितल जीवजात होते हैं और उसी को बेंथोस कहा जाता है। तो ये महासागर के तल पर होते हैं, ध्यान रखेंगे, यानी कि महासागरीय मैदान में होते हैं। तो इस तरह से इसका आंसर एक नंबर हो जाएगा। तो ये एसएससी का पूछा हुआ क्वेश्चन है, इसे ध्यान रखेंगे आप सभी। तो आज काफ़ी महत्वपूर्ण हम लोग सत्रह क्वेश्चन देखे थे जलमंडल से, इससे पहले भी हम लोग कुछ क्वेश्चन जलमंडल से देखे, तो लगभग जलमंडल आप सभी का क्लियर हो गया होगा। अब इसके आगे हम लोग महासागरीय जल के गतियां को देखेंगे, जिससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में आते रहते हैं। तो आज यहीं तक, फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। लेकिन इससे पहले ऐसे कैसे आप सभी जाएंगे, आपके लिए सवाल हमारा जवाब आपका, सवाल हमारा जवाब आपका में क्वेश्चन था स्थल समीर कब चलती है, तो स्थल समीर रात में चलती है। सभी लोगों का आंसर लगभग सही था। तो समीर हम लोग देख चुके हैं, पवन पीछे वाला क्लास में देखे हैं, तो आप सभी उसे रिकॉल करें। पूरा अच्छा से आप सभी को पवन पढ़ा दिए ताकि आपका पूरा पवन से रिलेटेड कॉन्सेप्ट बन गया होगा। तो आप सभी उसे रिकॉल करते रहें और आंसर करते रहें। आज के लिए है आपके लिए भूमंडलीय पवन कहा जाता है किसे, तो आप सभी इसका आंसर करेंगे। जितने लोग हैं सभी लोग इसका आंसर करेंगे। और आज यहीं तक, फिर मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद। गुड नाइट, आप सभी को गुड नाइट।